Hello everyone, welcome to my YouTube channel Minakshi Maths Classes. आज इस वीडियो में हम करेंगे <clears throat> class eighth chapter number six compound interest value based questions. Question number one, donating blood in a humanitarian act as per a survey 16,000 blood donors are registered with Red Cross in Delhi and this number of donors increases at the rate of 5% every 6 months. अब आप यहाँ से ये देखो, पहले एक बार सिचुएशन को समझते हैं क्या दिया हुआ है। उन्होंने दिल्ली में ये बताया कि जो रेड क्रॉस सोसाइटी होती है वहाँ पर उन्होंने क्या देखा कि 16,000 ब्लड डोनर्स रजिस्टर हुए हैं, मतलब वहाँ पर नाम रजिस्टर हुए हैं, कितने हैं डोनर्स, 16,000। तो हम यहाँ लिख लेंगे blood donors in starting, starting की जो सिचुएशन है उसमें ब्लड डोनर्स कितने हैं, 16,000। And this number of donors increases at the rate of 5% every 6 month. हर छः महीने में, एवरी 6 मंथ मतलब आने वाले हर एक जो 6 मंथ है उनमें जो ब्लड डोनर्स हैं वो मतलब आप ये मान के चलें कि पहले साल, पहले टाइम पे कितने 16,000 रजिस्टर हुए, ठीक है। उन्होंने आपस में एक दूसरे से बात की तो उनके जो दोस्त हैं उन्होंने कहा कि हम भी ब्लड डोनेट करेंगे, तो मतलब कुछ और मेंबर आ गए, ठीक है, और कुछ और मेंबर आएँगे तो मतलब ब्लड डोनर्स इंक्रीज होंगे। तो वो जो इंक्रीज हो रहे हैं किस हिसाब से इंक्रीज हो रहे हैं, एवरी 6 मंथ में जो वो कितने कितने इंक्रीज हो जाते हैं, 5%। तो हमने यहाँ से लिख लिया रेट आपकी यहाँ पर एनम मंथ लिखने हैं, उन्होंने पीछे स्पेशल मेंशन किया हुआ है 5% एवरी 6 मंथ, हर 6 महीने के अकॉर्डिंग आपको रेट दी हुई है, मतलब हाफ ईयर के अकॉर्डिंग रेट दी हुई है। तो हमने लिखा 5% एवरी 6 मंथ्स। अब हमें हमसे पूछा गया है how many donors would be there at the end of one and half year, one and half year के बाद कितने डोनर्स हो जाएँगे। तो हम यहाँ, हमने यहाँ लिख लिया टाइम आपको दिया हुआ है वन एंड हाफ ईयर्स, इसको आप चेंज कर लो टू वन ज़ा two one three, three by two years. अब आप ये देखो रेट तो दी हुई है आपको 6 मंथ के अकॉर्डिंग और टाइम आपको दिया हुआ है किसमें, ईयर्स में दिया हुआ है। अब आप चाहो तो दोनों को पर एनम में कन्वर्ट करो, चाहो तो दोनों को किसमें कर लो, एवरी 6 मंथ में। तो मैं यहाँ इसको एवरी 6 मंथ के अकॉर्डिंग चेंज कर लूँगी। अब आपको पता है अगर हाफ ईयरली दिया होता था, ठीक है, अगर हाफ ईयरली दिया होता था तो टाइम को आप क्या करते थे, मल्टीप्लाई करते थे किससे, 2 से। 2 से 2 कैंसिल करो तो ये आ जाएँगे 3 हाफ ईयर्स। तो ये टाइम भी आपका हाफ ईयर के अकॉर्डिंग चेंज हो गया और रेट तो आपकी दी ही हुई थी every six month, every six month मतलब हर छः महीने हाफ ईयर, तो आपका दोनों सेम में सेम हो गए, ये भी 6 मंथ के अकॉर्डिंग, ये भी 6 मंथ के अकॉर्डिंग। अब हम बताएँगे therefore number of donors at the rate at the end of one and half year. One and half year के बाद कितने हो जाएँगे, ब्लड डोनर इंक्रीज होंगे ना, और जब कोई चीज़ इंक्रीज हो गया होती है तो अमाउंट वाला फॉर्मूला यूज होता है, P into one plus R by hundred raise to power T. तो पी की जगह यूज़ होगा 16,000 इंटू वन प्लस रेट की जगह हमारे पास यूज़ होगा, रेट हमारे पास दी हुई है 5 अपॉन में 100 और टाइम की जगह यूज़ होगा 3।
ठीक है, टाइम की जगह होगा थ्री, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, ज़ीरो, तो यहाँ से आएगा sixteen thousand into twenty LCM आ जाएगा, ट्वेंटी एलसीएम, ट्वेंटी वन ज़ा ट्वेंटी प्लस वन एंड पावर आ जाएगी थ्री, सिक्सटीन थाउजेंड इंटू ये आ जाएगा twenty one divided by twenty, three times लिखो इसको, और जितना कैंसिल होता है उसको कैंसिल करो, थ्री ज़ीरो से थ्री ज़ीरो कैंसिल, टू से कैंसिल करेंगे एट पे कैंसिल होगा, अगेन टू से कैंसिल करेंगे टू फोर ज़ा एट, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर। तो हमारे पास यहाँ twenty one, twenty one, twenty one और टू रह जाते हैं। इन सबको जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा eighteen thousand five hundred twenty two. मतलब तीन साल, अ, नहीं है, sorry, one and half year या फिर थ्री हाफ ईयर्स के बाद आपके पास जो ब्लड डोनर्स हैं वो कितने हो गए हैं, eighteen thousand five hundred twenty two. ये तो हो गया आपका फर्स्ट क्वेश्चन, जो न्यूमेरिकल पार्ट होता है आपका, जिसको आपको सोल्व करना होता है। अब क्योंकि वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन है तो अब आपसे पूछा गया है why is it important to donate blood, blood donate करना क्यों ज़रूरी है, what steps would you take to encourage people to donate blood. आप ऐसे क्या स्टेप उठाएँगे कि आप लोगों को एनकरेज कर सकें कि वो ब्लड डोनेट करें। अ, तो यहाँ पर आपके पास ये है, why is it important to donate blood. Blood donate करना क्यों ज़रूरी है कि अगर हम ब्लड डोनेट करेंगे तो, अ, जैसे मान लीजिए किसी का एक्सीडेंट हो गया और उन्हें ब्लड की ज़रूरत है, तो जो हमने ब्लड डोनेट किया तो वो किसी ना किसी के काम आ जाएगा for saving someone's life. Why, what steps would you take to encourage people to donate blood. Blood donate वो करें, इसके लिए आप क्या स्टेप यूज़ करोगे? Telling people importance of life और telling them donating blood is a generous act that can benefit people. अब आप यहाँ से देखो कि अगर हम ब्लड डोनेट करते हैं तो उससे क्या होता है कि, अ, इससे कोई हमें नुकसान तो है नहीं, क्योंकि जब जो हम ब्लड डोनेट करते हैं वो कुछ टाइम के बाद वो सारा क्या हो जाता है, वो कंप्लीट हो जाएगा, उससे हमें कोई नुकसान नहीं है, ठीक है। तो अब उससे क्या होगा, लेकिन जो, जो ब्लड हम डोनेट करेंगे वो आगे किसी ना किसी के, अ, काम ही आएगा, ठीक है। ऐसा हो सकता है कि किसी की बिल्कुल लाइफ हम बचा पाएँ, ठीक है, हम जब ब्लड डोनेट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ से ये इसकी इंपॉर्टेंस होगी। नेक्स्ट है हमारे पास question number two, a town has a population of two lakh fifty thousand, the growth rate of the population of the town is four percent per annum. What would, uh, be the population after three years? What are the harmful effect of such a rapid increase in the population? ध्यान से देखें इस क्वेश्चन को, देखो क्या दिया गया है। A town has a population of two lakh fifty thousand, present population दी गई है two lakh fifty thousand, growth rate दी हुई है फोर परसेंट पर एनम। हमसे पूछा गया what would be the population after three year, तो टाइम है थ्री ईयर, हम यहाँ फाइंड करेंगे पॉपुलेशन आफ्टर थ्री ईयर। अब क्योंकि वो इंक्रीज हो रही है, इंक्रीज होने के बाद मतलब कौन सा फॉर्मूला यूज होगा, जो अमाउंट का फॉर्मूला है P into one plus R by hundred और एस टू पावर टी। अब पी की जगह हमारे पास क्या है, two lakh fifty thousand into one plus rate की जगह है four divided by one hundred और टाइम की जगह थ्री। फोर से कैंसिल करो, फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी। तो यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा two lakh fifty thousand into twenty five one ज़ा ट्वेंटी फाइव और plus one twenty six. LCM ही निकाला है अभी तो आपने बहुत सारे क्वेश्चन कर लिए और आपको पता ही चल गया होगा यहाँ कैसे करते हैं। तो twenty six by twenty five, twenty six by twenty five, twenty five से कैंसिल करो, ट्वेंटी फाइव वन ज़ा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव वन ज़ा ट्वेंटी फाइव और फोर जीरो ऐसे ही आ जाएंगी। ट्वेंटी फाइव वन ज़ा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव फोर ज़ा वन हंड्रेड और डबल ज़ीरो। यहाँ से कैंसिल करो, ट्वेंटी फाइव वन ज़ा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव वन ज़ा ट्वेंटी फाइव, फिफ्टीन बचेगा और पीछे ज़ीरो, ट्वेंटी फाइव सिक्स ज़ा वन फिफ्टी। तो यहाँ से हमारे पास twenty six, twenty six, twenty six और साथ में सिक्सटीन रह जाता है, जिनको मल्टीप्लाई करके आता है two eight one two one six, two lakh eighty one thousand two hundred sixteen. तीन साल के बाद पॉपुलेशन कितनी हो जाएगी, two lakh eighty one thousand two hundred sixteen. अब नेक्स्ट है बी पार्ट। बी पार्ट में हमसे पूछा गया है what are the harmful effect of such a rapid increase in the population. अब यहाँ आप ये देखो कि इतनी ज़्यादा पॉपुलेशन, आप ये देखो तीन साल के बाद टू लाख फिफ्टी थाउजेंड से two lakh eighty one thousand two hundred sixteen, आप देखो कितनी सारी इंक्रीज हो गई है पॉपुलेशन। तो यहाँ से पूछे कि इसके हार्मफुल इफेक्ट्स क्या होंगे, तो आपको पता है देखो जो रिसोर्सेज हैं वो तो लिमिटेड ही होते हैं, ठीक है, लेकिन अब अगर आप देखोगे कि इतनी ज़्यादा पॉपुलेशन बढ़ेगी तो हमारा देश कहाँ से हमारे देश में डेवलपमेंट होगी, ठीक है। इससे क्या होगा, पॉवर्टी इंक्रीज होगी, और जब इतने ज़्यादा पर्सन हो जाएंगे तो गवर्नमेंट भी कितने लोगों को एम्प्लॉयमेंट दे सकती है, ठीक है, हर किसी को तो नौकरी नहीं मिल सकती ना, तो मतलब क्या होगा, अनएम्प्लॉयमेंट हो जाएगी, लोगों के पास करने को कुछ काम ही नहीं होगा, ठीक है। तो क्या क्या होगा, एक तो पॉवर्टी और एक हो जाएगा अनएम्प्लॉयमेंट, ठीक है। इसके अलावा अगर आपको कुछ लगता है तो आप और लिख लेना। तो यहाँ पर आपके Value Based Questions हो गए हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। Thank you so much.